नमस्कार, मैं हम कांता गड़ आज हम मनाएंगे नारियल की चटनी, तो नारियल की चटनी तयार करने के लिए हमें क्या समाम चीए, ये नारियल, और ये हरी मिर्च, ये थोड़ा धनिया, एक चम्मच, एक चम्मच जीरा, दो चम्मच स्वाद अनुसार नमक, हींग चुट्क सबसे पहले, हम ये नारियल का चितुक बलीन के हैं, अगर ये आप अपहता और ये तो हूँ नहीं हम अपहता है कर दो और ये काणिола, ये पैसे रशाओ, नहीं हूँ नहीं हमताँ चक्रतुसार हो, एपहता केविए दा हम ऑण समाम परे तो यह अब हमने धनिया डाल दिया, तो यह अब हमने धनिया डाल दिया, यह जीरा, यह नमक, और यह चुटकी बार हींग, और यह नीबू करास, और इसमें थोड़ा पानी डालेंगे, इसको थोड़ा थोड़ा पीसते जाएंगे, और इसमें पानी डालते जाएंगे, अब ही हमारा नागल थोड़ा मोटा है, चटनी मोटी है, तो इसमें हम पानी डालते जाएंगे, बीच में इसमें से पानी डालेंगे, अगी हम चाह सचने के a जून आएंगे भर्चे सार्टी से ड्चामें आएंगे तो इएंगे! इसमें थोड़ा पानी और डालेंगे, और पीसेंगे हम इसको. अभी हमारी चटनी बन चुकी है, अब हम इसमें तड़ता लगाएंगे, राई का. तो सबसे पहले हम गैस के लाएंगे, और इसमें हम ये देसी खी डालेंगे, एक चम्मच देसी खी डालेंगे. तड़के, तड़का हम ये राई और हींका लगाएंगे, साबुत राई. तो अब ये हमारा गी करम हो गया, चुटकी भर थोड़ी सी हिंग लेंगे, क्योंकि हमने हिंग इसमें डालती है, खुशू के लिए, अब ये हमारा गी करम हो गया, अब इसमें हम राई डाल देंगे. अब ये हमारी राई बुन चुपिया है, फुड़ा साइस को भूल लेंगे, इस तरह से, नारीली चट्नी स्मिडाव देंगे. तरह बुट्टा आज तेज करेंगे, और इसको थोड़ा थोड़ी एक मिनट पे भूल लेंगे. इस तरह से, अब ये हमारी नारीली चट्नी बुन चुकी है, अब हम गैस बंद कर देंगे, और ये चट्नी हमारी बन के तयार. अब हम इसे सर्व करेंगे. कि ढ़ब. अगर मेरी लारील की चेपनी की रेसिपी आपको पसंद बाती है तो प्लीज मेरी वीडियो को टाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं ऐसी ही रेसिपियों के साथ आगे भी